तो welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। तीन दिन बीतने को है हाल्विंग को और एक बुल रन के एक्सपेक्टेशन में मार्केट बना हुआ है। हर इन्वेस्टर इसी ओर अपनी नज़र गड़ाए हुए है। कुछ लोग नज़र इसलिए गड़ाए हुए हैं कि उन्होंने एंट्री ले ली है, अपनी पोजीशन बना ली है। कुछ लोग नज़र इसलिए मार्केट के ऊपर गड़ाए हुए हैं कि एंट्री लेना चाहते हैं और कुछ लोग फ्यूचर को और देखना चाहेंगे, अभी उनका हिम्मत नहीं हो रही है कि एंट्री ले ले। ऐसे में यार मार्केट में जिस टाइप से करेक्शन आ रहा है बिटकॉइन का, shiba inu का, मार्केट अपने आप में बहुत कुछ कह रहा है। यहाँ से अगर मार्केट को सही से रीड करे तो एक तरीके से एक डायरेक्शन मिल रहा है मार्केट से, लेकिन ये डायरेक्शन कहीं ना कहीं अगले छः महीने से लेके बारह महीने के Shiba Inu, BTC और पूरे क्रिप्टो मार्केट का एक तरीके से जो चेहरा है वो रिप्रेजेंट कर रहा है। ये आज के तीन दिन कहीं ना कहीं अगले छः से बारह महीने, अट्ठारह महीने को यहाँ पर क्लियर कर रहे हैं कि क्या हो सकता है मार्केट का हाल, Shiba Inu का क्या हो सकता है, BTC कहाँ तक जा सकता है। तो आज हम इन्हीं के इसी के ऊपर बात करेंगे कि बेसिकली 6 से 12 महीने में Shiba Inu, BTC कहाँ तक जा सकते हैं, कितनी पॉसिबिलिटी यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। एंड तक वीडियो वॉच करना, एक डायरेक्शन मिलेगा, एक होप यहाँ से क्रिएट हो सकती है क्योंकि मार्केट ने वो संकेत दिए हैं जिसको मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और Shiba Inu को लेकर अपडेट आपकी क्या राय है, कहां तक जा सकता है, कमेंट्स में जरूर लिखना। सबसे पहले तो आप देखो, जैसे ही हाल्विंग आती है मार्केट अचानक से 25% तक इंक्रीज हो जाता है Shiba Inu का। अगर आप देखें तो अभी सात दिन में 23% इंक्रीज है मार्केट। अगर इन तीन दिनों चार दिनों को छोड़ दे तो मार्केट 20 तारीख से ही रेगुलर बेस पर बढ़ रहा है और यहाँ पर सस्टेन कर गया है। क्यों कर गया है? क्योंकि अभी भी बहुत सारे इन्वेस्टर संशय में है कि क्या हो सकता है। हालांकि बहुत सारे जागरूक आजकल इन्वेस्टर हो चुके हैं क्रिप्टो के और वो जानते हैं कि बड़े प्लेयर्स खेला खेलेंगे तो वो ज़्यादा रिस्क लेना अभी नहीं चाह रहे हैं। कुछ दिन वेट करेंगे, हाल्विंग को समझने का, बुल रन को समझने का प्रयास करेंगे। वो अच्छा डिसीजन है। मैं भी इस बात को बार बार कहता हूं कि थोड़ा सा रुक कर इन्वेस्ट करना काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। लेकिन Shiba Inu का इस टाइप से बढ़ना, उधर हम BTC का देखें तो BTC ने भी एक तरीके से ग्रीन सिग्नल दे दिया है। सात दिन में पाँच से छः परसेंट BTC बढ़ा है, जहां पर इकसठ हज़ार साठ हज़ार आ गया था, वापस छाछठ हज़ार पर आ गया है। ये भी एक ग्रीन सिग्नल है कि मार्केट में बुल रन के एक्सपेक्टेशन बन गए हैं और एक तरीके से आने वाले कुछ महीनों में इसका पूरा एक तरीके से एक समग्र अध्ययन मिलेगा कि किस टाइप से मार्केट इंक्रीज होता है। यानी कि आप देखेंगे चार से छः महीने में BTC एक लाख डॉलर को टच कर सकता है।
ये काफ़ी पॉसिबिलिटी मार्केट में बन रही है। इसके अलावा यहाँ पर क्रिप्टो मार्केट ने पूरे ग्रीन सिग्नल दिया है और ग्रीन में बना हुआ है पिछले तीन दिनों से, तो यही बात साबित होती है। तो यहाँ पर 6 से 12 महीने में Shiba Inu का हाल क्या हो सकता है ये जरा देखिए, और कौन से संकेत हमें मिल रहे हैं जिससे कि मार्केट इस लेवल पर जा सकता है। तो अगर हम बात करें 6 से 12 महीने का, तो सबसे पहले प्रेडिक्ट सुन लीजिए, उसके बाद हम किन पॉइंट के बेस पर ये बता रहे हैं उनके ऊपर डिस्कस करेंगे। तो अगर हम बात करें कि कौन से पॉइंट्स के बेस पर हम बता रहे हैं, उससे पहले 6 से 12 महीने में Shiba Inu का जो प्राइस प्रेडिक्शन हम लगा रहे हैं वो BTC के बेस पर लगा रहे हैं। BTC इस टाइम लगभग एक लाख डॉलर को पार कर जाएगा और लगभग डेढ़ लाख डॉलर के करीब रहेगा 6 से 12 महीने के टाइम पीरियड में, डेढ़ लाख डॉलर। और उसके बाद जो रैली आएगी ना, वो हो सकता है, ये कोई कंफर्म नहीं है, लेकिन हो सकता है कि पाँच लाख डॉलर के करीब मार्केट पहुंचाने का प्रयास करे इन्वेस्टर। तीन लाख डॉलर तो एक तरीके से पॉसिबिलिटी काफ़ी हद तक बन जाएगी BTC के पहुंचने की। इस हाल्विंग, इस बुल रन के ख़त्म होते हुए, जो कि 18 महीने का मैं टाइम पीरियड बता रहा हूँ, तो 6 से 12 महीने का डेढ़ लाख का प्राइस प्रेडिक्शन BTC का, जो कि लगभग कंफर्म हम मान सकते हैं कि हो सकता है इतना। लेकिन अगर तीन लाख डॉलर की बात करें, जो कि ढाई से तीन लाख डॉलर के पॉइंट पर रहेगा, पाँच लाख डॉलर भी इसमें हम मान सकते हैं BTC का, वो 18 महीने के बुल रन जब खत्म होगा तब तक की प्राइस प्रेडिक्शन मैं आपको बता रहा हूँ। अब हम बात करते हैं कौन से पॉइंट के बेस पर। उससे पहले शिबा का थोड़ा सा आप समझ लो। अगर BTC इतना पहुंचता है जो मैंने अभी आंकड़े बताए, तो आप Shiba Inu से एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि Shiba Inu इस लेवल तक 1 2 3 4 0 तक किल अपने कर सकता है। ये डेफिनेटली पॉसिबल है। 6 से 12 महीने की बात करूँ तो लगभग यहाँ पर आप देखोगे 2 से 3 जीरो किल होती हुई आपको दिखेगी 12 से 18 महीने के टाइम पीरियड में, ये सॉरी 6 से 12 महीने के टाइम पीरियड में। 12 महीने का एवरेज मान लो तो 2 से 3 जीरो आप किल होते हुए आसानी से शिबा की देखोगे, क्योंकि BTC अगर वहां तक पहुंचता है तो। और 18 महीने एंड बुल रन के एंड की हम बात करें तो लगभग ये चारों जीरो आपको किल होती हुई दिख सकती है यहाँ पर Shiba Inu की। और ये विदाउट बर्निंग की बात नहीं कर रहा हूँ, बर्निंग इसमें बड़ा फैक्टर रहेगी, बर्निंग को बड़े पैमाने पर एग्जीक्यूट करना पड़ेगा, लेकिन उतना भी नहीं कि यार बहुत ज़्यादा पैमाने पर, जितना कि टीम पॉसिबल है कि इतना कर सकती है उस लेवल तक मैं बात कर रहा हूँ। अब कौन-कौन से ऐसे फैक्टर है जिनके ऊपर ये BTC का प्राइस और शिबा का प्राइस डिपेंड करता है और इतना हो सकता है। सबसे पहले तो आप देखो कि जो ethereum है, एक मिनट, इसमें जो पहला फैक्टर यहाँ पर आ रहा है वो है ethereum का जो ETF है वो 2 मई को आने वाला है। और दूसरी बड़ी बात, हांगकांग जो चाइना है उसकी तरफ से BTC के ETF को एक तरीके से फाइनल अप्रूवल मिलने को है। ये दोनों ही खबरें मई और अप अप्रैल मई में देखने को मिल सकती है। दोनों ही न्यूज कहीं ना कहीं बड़ी वजह बनेगी शिबा और बिटकॉइन को आगे ले जाने में, क्योंकि मार्केट में एक पॉजिटिव सिग्नल है। इधर हाल्विंग चार साल के बाद आई है तो ये तो एक फैक्टर रहेगा जो अगले पॉइंट में मैं डिस्कस करूंगा, लेकिन इथेरियम का ईटीएफ और हांगकांग चाइना की तरफ से ईटीएफ, ये दोनों ही बहुत बड़ी वजह है, क्योंकि क्रिप्टो मार्केट में एक तरीके से एक पॉजिटिव सिग्नल ये जाएगा कि नए इन्वेस्टरों के लिए कि यार कोई भी क्रिप्टो में आजकल इन्वेस्टमेंट कर सकता है और क्रिप्टो की जो छवि है वो सुधर जाएगी, जिससे BTC में अच्छा खासा पैसा और शिबा मीम टोकन में और अन्य अल्ट कॉइन में अच्छा खासा पैसा आने की एक संभावना यहाँ पर बन रही है। तो ये एक पहली वजह रहेगी जो मार्केट को बूस्ट करवाएगी। दूसरी बड़ी वजह यहाँ पर हिस्ट्री है, क्योंकि जब जब BTC का बुल हाल्विंग हुई है तब तब यार मार्केट इंक्रीज हुआ है, जैसे कि मैंने प्रीवियस वीडियो में बता दिया है। तो ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव सिग्नल है कि यार फाइनल हर इन्वेस्टर ये मान के चल रहा है कि मार्केट तो बढ़ेगा ही, आज नहीं तो कल बढ़ेगा। अगर लॉन्ग टर्म के पॉइंट व्यू से जो छः महीने से बारह महीने का है उस लिहाज से देखें तो मार्केट में ग्रीन सिग्नल देखने को मिल गए हैं। ये जो संकेत है ये बड़े बुल रन में तब्दील होना है, ये फाइनल आप लिख के रख लो। तो ये एक वजह रहेगी हिस्ट्री, जो कि पुरानी हिस्ट्री तीन बार दोहराई है जो चौथी बार उसको करेगी। अगला जो पॉइंट हम ले रहे हैं वो है इन्वेस्टमेंट आ रहा है। वर्तमान में आज की कंडीशन में देखें तो अभी नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा कि कितना बड़ा इन्वेस्टर इन्वेस्ट करा है, एक बड़े व्हील्स की तरफ से, बड़े प्लेयर्स की तरफ से बड़ा दाव यहाँ पर लग रहा है। आज की कंडीशन में Shiba Inu में बड़े प्लेयर्स अचानक से एंट्री लेने लगे हैं और बड़े प्लेयर्स यहाँ पर Shiba Inu में बड़ी एंट्री लेकर बड़ी पोजीशन बना रहे हैं। ये एक संभावना है कि कहीं ना कहीं Shiba Inu में वो पोटेंशियल ये देख रहे हैं। हालांकि उन्होंने बिटकॉइन में भी इन्वेस्ट किया है, उन्होंने अन्य अल्ट कॉइन में भी इन्वेस्ट किया है, लेकिन Shiba Inu में इन्वेस्टमेंट कहीं ना कहीं शिबा को बढ़ाने के लिए काफ़ी रहेगा। तो ये नए इन्वेस्टरों की बड़ी भूमिका यहाँ पर रहना है। इसके बाद एक अगली जो बड़ी न्यूज है वो है शिबा का ईटीएफ। एक मार्केट में न्यूज चल रही है कि यदि शिबा का ईटीएफ आ जाता है या फिर उसकी जो न्यूज है वो थोड़ी कंफर्म हो जाती है, बड़े पैमाने पर शिबा ईटीएफ को लेकर बड़ी प्लानिंग चालू हो जाती है, जैसे कि लाइक अप्रूवल के लिए डाल दिया गया है कंपनियों के द्वारा कि ईटीएफ शिबा का दिया जाए, तो ये भी कहीं ना कहीं शिबा को बूस्ट देगी अन्य मीम टोकन की तुलना में। तो अगर इस टाइप की घटनाएं होती है तो कहीं ना कहीं शिबा को बड़े पैमाने पर बढ़वा बढ़ा सकती है और मीम टोकन की कैटेगरी में सबसे नंबर वन पोजीशन पर रख सकती है। और एक फाइनल जो पॉइंट है वो है मीम टोकन का बढ़ना। इस बुल रन में भी मीम टोकन कंफर्म है कि तेज़ी से बूस्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर संभावना वही दर्शा रही है। मीम टोकन फिर से बाजी मार रहे हैं और मीम टोकन ने अच्छा खासा पंप दिखाया है, तो ये भी एक बड़ी संभावना है। गाइज अभी मोहल्ले में हमारे शीतला माता का मंदिर है और माता पूजन चल रही है, इसलिए इस वीडियो में मैं इतना ही कहूँगा। और ढोल बजने लग चुका है, तो शादी ब्याह का सीज़न है, तो I hope video enjoy किया होगा। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। साथ ही अब ढोल बंद हुआ है तो फिर से मैं बता दूं, इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करने के बाद ही बता रहा हूं कि बारह छः से बारह महीने में Shiba Inu और बिटकॉइन बहुत ज़्यादा पंप कर सकता है। नमस्कार।